आप सभी को एकादशी व्रत की बहुत सारी शुभकामनाएं। महादेव श्री हरि विष्णु सदा सर्वदा आपके जीवन में खुशियों के भंडार भरे, यही प्रार्थना करते हैं। इस वीडियो में जानेंगे एकादशी व्रत के सर्वश्रेष्ठ उपाय जो कि गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए गए हैं। आप सभी इन उपायों को, जैसे कि आज ग्यारह तारीख को भी एकादशी है, कल बारह तारीख को भी एकादशी तिथि व्याप्त है, तो आप सभी को दोनों दिनों में जो आपको समय के अनुसार श्रेष्ठ लगे, अगर आप एकादशी व्रत करते हैं तो बारह तारीख को करेंगे। उपाय इत्यादि करने के लिए आज भी ग्यारह बजे से एकादशी शुरू हो जा रही है, आज शाम तक भी कर सकते हैं, कल भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, अब आरंभ करते हैं उपाय। उपाय जो है सर्वश्रेष्ठ माने जाएंगे इन दिनों में करने के लिए, क्योंकि अब अधिक मास समाप्ति की ओर है। अधिक मास श्री हरि विष्णु को समर्पित है, पुरुषोत्तम माह भी इसे कहा जाता है। और साथ ही जो एकादशी तिथि होती है वह तो श्री हरि विष्णु को समर्पित होती ही है। ऐसे में आप सभी को क्या करना है, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले तो आप सभी को गुरुजी द्वारा बताया गया जो स्वास्तिक है उसका उपाय बताना चाहूँगी। आप सभी जानते होंगे एकादशी तिथि विशेष रूप से माँ लक्ष्मी श्री हरि विष्णु अपने आप में दुर्लभ है। हाल ही की कथा में भी गुरुजी ने, हालांकि पहले वाले उपाय आप सभी तक शेयर कर रही हूँ, गुरुजी ने अब की कथा में बताया है कि जो व्यक्ति कुमकुम के स्वास्तिक घर के मुख्य द्वार पर बना देता है उसके घर में कभी जन और धन की हानि नहीं होती। समय समय पर बनाए गए स्वास्तिक धन संपदा वंश वृद्धि रोग दोष कष्ट मिटाने में सहायक है। तो आप सभी को क्या करना है, जहाँ पर भी आप सभी उपाय करने के लिए आज करें भले ही कल करें, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सबसे पहले श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी का विधि विधान से पूजन करना चाहिए। हमेशा एकादशी के दिन गुरुजी द्वारा बताया गया यह उपाय कि शंख में दूध भरकर उसमें आप सभी को एक जो तुलसी पत्र है उसे रखकर श्री हरि विष्णु का पूर्ण रूप से स्नान करवाना चाहिए। ओम नमो भगवते वासुदेवा इस महामंत्र के साथ। उसके पश्चात जब श्री हरि विष्णु के सामने संभव हो तो सामान्य दीपक लगाएं, नहीं तो चौमुखा दीपक भी आप लगा सकते हैं। चौमुखा दीपक जो है चौहों दिशाओं से घर परिवार में सुख समृद्धि और रक्षा करने के लिए सहायक माना जाता है और धर्म अर्थ काम मोक्ष की प्राप्ति में भी सहायक होता है। चाहे तो चौमुखा दीपक लगाएं, चाहे तो सामान्य दीपक लगाएं, आपकी इच्छा है। कोशिश करें जब आप या तो आज के दिन या कल जो है बारह तारीख को एकादशी के दिन पूरे अखंड दीप लगाने का प्रयत्न करें, सर्वश्रेष्ठ फलों की इससे प्राप्ति होती है। उसके पश्चात आप सभी को माता लक्ष्मी के साथ या लड्डू गोपाल स्वरूप के साथ, जो भी आप श्री हरि विष्णु के साथ माता रानी को विराजमान करते हैं, और श्री हरि विष्णु को हल्दी और कुमकुम का तिलक जरूर से लगाना चाहिए। और साथ ही श्री हरि विष्णु के बाएं पैर में आवश्यक रूप से हल्दी समर्पित करनी चाहिए, दाहिने पैर में कुमकुम समर्पित करना चाहिए। उसके पश्चात जो है आप सभी को उस हल्दी कुमकुम की थोड़ी सी मात्रा लेकर अगर आप सौभाग्यवती हैं तो मस्तक पर ज़रूर से लगाना चाहिए। उसके बाद जो है उसमें से ही थोड़ा सा अंश उठाकर कटोरी में गंगा जल से घोल लेना चाहिए। गंगा जल से घोलने के पश्चात घर के मुख्य द्वार पर ऐसा आप भान करें कि आप सभी माँ लक्ष्मी को आगमन के लिए प्रेरित कर रहे हैं। श्री हरि विष्णु सदा सर्वदा आपके घर पर वास कर रहे हैं। इस कामना से घर के मुख्य द्वार पर सबसे पहले आप सभी को स्वास्तिक बनाना है हल्दी कुमकुम से। उसके पीछे और जो दो डंडियाँ होती है वह भी संपूर्ण रूप से खींचिएगा और धर्म अर्थ काम मोक्ष को रिप्रेजेंट करने वाली चार जो है बिंदियाँ भी जरूर से लगाइएगा। पहला स्वास्तिक आपको यहाँ पर लगाना है। दूसरा स्वास्तिक आपको रसोई घर में माँ अन्नपूर्णा के रूप में माँ लक्ष्मी वास करती हैं। दूसरा स्वास्तिक आप सभी को घर के रसोई घर में बनाना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि दक्षिण दिशा की ओर ना हो, अन्य दिशाओं में आप बना सकते हैं। और साथ ही एकादशी के दिन तिजोरी में भी आवश्यक रूप से आप सभी को एक स्वास्तिक का निर्माण करना चाहिए। संभव हो तो घर का जो मंदिर है वहाँ पर भी आप कर सकते हैं। हल्दी और कुमकुम का स्वास्तिक सबसे शुभ माना जाता है रोग दोष कष्ट मिटाने के लिए। तो आज शाम के समय या कल आप सभी जरूर से स्वास्तिक बना दीजिएगा, निश्चित ही धन लक्ष्मी आगमन होगा, रोग दोष कष्ट कटेंगे, दुख दरिद्रता का सदा सर्वदा घर परिवार में नाश हो जाएगा। तो पहला उपाय इस तरह से करना है। बात कर लेते हैं दूसरे कपूर के उपाय की। उससे पहले अगर आप आज उपाय करते हैं या कल उपाय करते हैं तो गुरुजी द्वारा बताया गया एक सर्वश्रेष्ठ उपाय आप सभी को महादेव के मंदिर में जाकर एक पात्र में गंगा जल और जल जो है भर लेना है। संभव हो तो गंगा जल पूरे पात्र में भरिएगा और सात बेलपत्र भी डालिएगा। यह उपाय खासतौर पर धन की समस्या को दूर करने में सहायक है। आप सभी को जो सात बेलपत्र है महादेव के शिवलिंग के ऊपर Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहते हुए समर्पित कर देना है और साथ ही जो बचा हुआ गंगा जल है वह आप सभी को जो नंदी महाराज का, नंदीश्वर महादेव के नाम से जो नंदी महाराज का उठा हुआ पैर है उस स्थान पर आपको समर्पित कर देना है। सरल सा उपाय है, करके देखिएगा, निश्चित ही आपको लाभ होना ही है। दो उपाय कंप्लीट हो गए, बात करते हैं तीसरे उपाय की। तीसरा उपाय है कपूर का। कपूर के दो उपाय आपको जानने समझने को मिलेंगे। गुरुजी कहते हैं जैसे कि शनिवार की एकादशी सर्वोत्तम कही गई है क्योंकि द्वादशी मिश्रित है, सभी जन जो है इसी दिन बारह अगस्त के दिन ही व्रत कर रहे हैं। तो आप सभी शनिवार के दिन या आज रात को शाम के समय में भी इस उपाय को कर लेते हैं तो निश्चित ही घर में जो नकारात्मक ऊर्जा है, कहीं ना कहीं रोग दोष परेशान करते हैं। घर के बाहर आप खुश रहते हैं परंतु घर के अंदर आते ही मन उदास हो जाता है। तो आप सभी को ज़रूर से आज यह उपाय करना चाहिए। शाम के समय आप सभी को क्या करना है कि घर का जो मिड पॉइंट है, दो कपूर के उपाय बताऊंगी, एक कर लीजिएगा। घर का जो मिड पॉइंट अर्थात जो घर का मुख्य केंद्र बिंदु है, हॉल होता है वहाँ पर घर का केंद्र बिंदु होता है, वहाँ पर आप सभी को बैठ जाना है। अपने हाथ में सात जो है लौंग ले लेने हैं, ठीक है। लौंग और कपूर को आपको पूरे घर में घुमा देना है, ठीक है। सात लौंग लेना है, इस बात का ध्यान रखिए, और दो जोड़े में कपूर लेना है, पूरे घर में घूम जाना है। घर का जो मिड पॉइंट है अर्थात मध्य बिंदु है, वहाँ पर एक कटोरे में आप सभी को Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहते हुए और महादेव का ध्यान स्मरण करते हुए इस कपूर और लौंग को जला देना है। पूर्ण रूप से जल जाने के बाद आपको पूरे घर में इसे पूर्ण रूप से धुनी करनी है, पूर्ण रूप से जो है घुमाना है। उसके बाद जो है दूषित स्थानों पर न जाए, आप समझ रहे होंगे। पूरे घर में घुमाने के बाद आप इसे पूर्ण रूप से राख के स्वरूप में यह हो जाए, जलने दीजिए, घर में इसका धुआं हो जाने दीजिए। उसके बाद जो है आप सभी इसे किसी भी घर के गमले इत्यादि में डाल सकते हैं, छोड़ सकते हैं, निश्चित ही आपके इससे भाग्य खुल जाएंगे। सरल सा उपाय है, करके देखिएगा, निश्चित ही आपको लाभ होगा। साथ ही अन्य एक कपूर का उपाय है जो कि शनिवार या शुक्रवार के शाम जब भी करते हैं लाभ होगा। आप सभी सामान्य रूप से दो लौंग और दो कपूर लेकर पूरे घर में इस उपाय को करने के लिए भी आप सभी को घूम जाना है और पूरे घर में जो है घूमने के बाद आप सभी को सामान्य रूप से जो है अपनी मनोकामना उस कपूर और लौंग के अंदर बोलनी है और जीवन में दुख दरिद्रता का नाश हो इस कामना से आप सभी को क्या करना है, यह भस्म कर देना है, जला देना है। पूरे घर में इस उपाय को करने के लिए भी धुनी करनी है। तो सरल सा उपाय है, दो उपायों में से कोई सात सरल सा उपाय कर लीजिएगा। पहले वाले में सात लौंग लेनी है, इस बात का ध्यान रखिए, फूल वाली अच्छी अवस्था में लौंग होनी चाहिए। तो इस तरह से यह दो उपाय थे। बात कर लेते हैं तीसरे उपाय की। तीसरा उपाय है, आप सभी को पीपल वृक्ष का सिंचन जरूर से करना है। इस पवित्र महीने में पीपल वृक्ष दूध और काले तिल और जल मिश्रित कर कर और थोड़ी सी दुर्वा उसमें डालकर आप सभी अगर पवित्र एकादशी के दिन, शनिवार भी हो रहा है, शुक्रवार की शाम को तो नहीं जा सकते, परंतु शनिवार की शाम को सुबह सुबह जो है आप सभी जाकर जो पीपल वृक्ष है उसका सिंचन कर देते हैं तो गुरुजी कहते हैं सभी नवग्रहों की दशा मजबूत होती है कुंडली में और कहीं ना कहीं पितृ भी तृप्त होते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय महामंत्र का जाप करते हुए करते हैं तो आपको अधिक मास में पूर्ण रूप से फलों की प्राप्ति होती है। घी का दीपक लगाए गोल बत्ती का, श्री सुक्तम का पाठ करते हैं या ओम नमो भगवते महामंत्र का जाप करते हैं पीपल वृक्ष के नीचे तो अतिश्रेष्ठ इसे कहा जाता है। सरल सरल से उपाय कर कर देखिए, निश्चित ही आपको लाभ होगा। इससे पहले चैनल पर वीडियो आ चुका है तुलसी की सूखी लकड़ी के उपाय का, उसका दीपक कैसे बनाना है, एक सौ आठ तीन सौ पैंसठ बत्ती का दीपदान कैसे करना है, उसकी भी जानकारी मैं दे चुकी हूँ। कृपया उन वीडियो को जरूर देखें। Shree Shivay नमस्ते।